अस्सलाम वालेकुम and welcome to Germany for student channel. आज German language course A two level का लेसन नंबर बीस है और आज के लेसन के अंदर हम एक टॉपिक डिस्कस करेंगे Nebensatz mit dass। dass जो है वो एक conjugation है और जब भी हमने conjugation को यूज़ करना होता है उसके लिए हमें दो सेंटेंसेस की ज़रूरत होती है। एक Hauptsatz जो मेन Sentence होता है और फिर एक Nebensatz होता है जिसको हम एक conjugation की मदद से Hauptsatz के साथ मिलाते हैं। इससे पहले हमने एक लेसन किया था A2 level के अंदर ही, जिसमें हमने वाइल conjugation यूज़ की थी। उसमें भी हमने Nebensatz और Hauptsatz को कंबाइन किया था वाइल conjugation की मदद से। आज के लेसन के अंदर हम देखेंगे कि किन सिनेरियोज के अंदर, किन सिचुएशंस के अंदर हमें हम dass की जो conjugation है वो यूज़ कर सकते हैं, इसका क्या रूल्स हैं और इसको examples भी हम देखेंगे। सबसे पहले आ, हम देखते हैं कि इसको हमने अगर Nebensatz और Hauptsatz को कंबाइन करना है, मिलाना है dass conjugation की मदद से, तो Sentence structure क्या होगा। Hauptsatz जो है उसमें सब्जेक्ट पहली पोजीशन पे, वर्ब सेकंड पोजीशन पे, ऑब्जेक्ट तीसरी पोजीशन पे अगर हमारे पास एक सिंपल Sentence होगा। अगर हम Hauptsatz के अंदर एक modal verb use करेंगे तो फिर modal verb का Sentence structure use करेंगे। अगर हम Hauptsatz के अंदर perfect tense use करेंगे तो फिर हम perfect tense का Sentence structure use करेंगे। ये जो टॉपिक्स हैं ये हमने A1 और A2 के जो पुराने लेसन्स हैं उनके अंदर कवर किए हुए हैं, इसलिए इनकी डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा। अभी हम देखते हैं कि Nebensatz में अगर हमने dass की conjugation use करनी है तो फिर उसका Sentence structure क्या होगा। अगर एक सिंपल Sentence हम यूज कर रहे हैं तो उस केस में dass के साथ Nebensatz start होगा, फिर आएगा सब्जेक्ट और फिर आएगा ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट की जगह के ऊपर कोई preposition भी आ सकती है, adjective भी आ सकता है, और उसके बाद हमारे पास जो वर्ब होगा वो Sentence की आखिरी पोजीशन के ऊपर होगा और उस वर्ब को हम कॉन्जुगेट करेंगे सब्जेक्ट के लिहाज से, जो भी Sentence का सब्जेक्ट होगा, Nebensatz के अंदर जो सब्जेक्ट होगा। तो इसकी examples देखते हैं। Es ist wichtig, dass du jeden Tag Deutsch lernst.
ये अहम है कि तुम हर रोज जर्मन सीखो। अब इसको पहले हम ये देखते हैं कि किस तरह की सिचुएशन के अंदर हमने इस dass की conjugation को इस्तेमाल करना है। अब अगर मैं खाली Hauptsatz को देखूं तो Hauptsatz है हमारे पास es ist wichtig, ये अहम है। अब क्या चीज अहम है उसको वो हमें अभी तक नहीं पता। उसको पता करने के लिए या उसको दूसरे को बताने के लिए हमें एक Nebensatz की ज़रूरत है। और इस केस में जब हम पहले जुमले की एक्सप्लेनेशन दें कि क्या अहम है, तो उस केस में हम dass का जो conjugation है वो यूज करेंगे, उससे जो Nebensatz start करेंगे। उसके फौरन बाद हमारे पास सब्जेक्ट आएगा। सब्जेक्ट इस सेंटेंस में du है और उसके बाद है हमारे पास jeden Tag Deutsch lernst। तो lernen जो इस Nebensatz का वर्ब है वो हमने सेंटेंस की या Nebensatz की आखिरी पोजीशन पे रखा है और उसको हमने कॉन्जुगेट किया है सब्जेक्ट जो कि du है उसके हिसाब से। यहाँ पे एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी हमने Nebensatz और Hauptsatz को कंबाइन करना है और इसमें dass की conjugation इस्तेमाल करनी है, उसमें Hauptsatz के बाद एक कॉमा जरूर आएगा और उसके बाद एक स्पेस भी हमने यूज करनी है dass से पहले या कॉमा के बाद या dass से पहले, जो भी आप इसको जिस तरह से भी आपके जहन में रह जाए ये चीज। Es ist wichtig, फिर कॉमा, फिर एक स्पेस आएगी और उसके बाद हमने dass को यूज करना है। अगर आप इस स्पेस को इग्नोर कर देंगे तो अगर आप एग्जाम देंगे तो उसमें आपका ये नंबर भी कट सकता है इस चीज के ऊपर कि आपने यहाँ पे स्पेस नहीं यूज की। अब नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। Es ist nicht nötig, ये जरूरी नहीं है। अब क्या जरूरी नहीं है ये हमें Nebensatz में पता चलेगा और इस चीज को बताने के लिए कि क्या जरूरी नहीं है हम dass की जो conjugation है वो इस्तेमाल करेंगे। Dass wir so früh ins Büro kommen, कि हम इतनी सुबह या इतनी जल्दी ऑफिस में आए। ये जरूरी नहीं है कि हम इतनी जल्दी ऑफिस में आए। तो अब dass के बाद हमने इमीडिएटली उसके बाद हमारे पास सब्जेक्ट है wir हम so früh ins Büro, in dass की शॉर्ट फॉर्म हमने यूज की है ins Büro kommen, और kommen जो है वो वर्ब है, यहाँ पे आखिरी पोजीशन पे आएगा और wir के हिसाब से कॉन्जुगेट होगा, तो kommen जो है वो wir के लिए wir ही रहता है।
Es ist unmöglich, ये मुमकिन नहीं है या ये नामुमकिन है। अब क्या नामुमकिन है उसको बताने के लिए हम Nebensatz यूज करेंगे dass के साथ। तो dass er die Prüfung nicht besteht, ये नामुमकिन है कि वो एग्जाम पास ना करे। उसने बहुत अच्छी तैयारी की है, इसलिए ये नामुमकिन है कि वो एग्जाम पास ना करे। तो इसके लिए भी हमने dass की जो conjugation है वो यूज की, उसके फौरन बाद सब्जेक्ट आया er, third person singular masculine के लिए, और फिर die Prüfung जो कि यहाँ पे ऑब्जेक्ट है वो उसके लिए हम अकुजाटिव केस में फेमिनिन नाउन Prüfung के लिए डेफिनेट आर्टिकल die use करेंगे। Nicht besteht के पास ना करे। तो ये जो इन उर्दू के अंदर हम के यूज करते हैं, मेरा नहीं ख्याल के बाहर कौन है, या मेरा ख्याल है कि आज बारिश होगी, तो ये जो के है वो यहाँ पे German language में dass को रिप्रेजेंट कर रहा है। Es ist normal, ये नॉर्मल है। आ, क्या नॉर्मल है उसको बताने के लिए हमें dass के साथ एक Nebensatz बनाना पड़ेगा। Dass die Kinder eine neue Sprache sehr schnell lernen। ये नॉर्मल है कि बच्चे एक नई जुबान बहुत जल्दी सीखते हैं। इस केस में भी हमारे पास सब्जेक्ट जो है वो die Kinder जो कि फौरन dass के बाद आया है, eine neue Sprache ये यहाँ पे ऑब्जेक्ट है sentence का, sehr schnell lernen, lernen जो है वो वर्ब है, Kinder के हिसाब से lernen ही रहेगा। Sie hofft, वो उम्मीद करती है, आ, किस चीज की उम्मीद करती है उसके लिए हमें Nebensatz बनाना पड़ेगा। Dass sie heute ihr Visum erhält, वो उम्मीद करती है कि उसे आज वीजा मिल जाएगा। अब ये sentence जो है इसमें भी वही लॉजिक या वही फॉर्मूला हमने इस्तेमाल की है। dass के साथ Nebensatz स्टार्ट की है, उसके बाद हमने sie जो कि नाउन है यहाँ पे इस sentence में वो यूज किया है, और erhalten जो है वो हमारे पास एक वर्ब है जिसको जब हम sie third person singular के लिए कॉन्जुगेट करते हैं तो वो हो जाता है erhält। एक और एग्जांपल देखते हैं, er sagt, वो कहता है। अब वो क्या कहता है उसके लिए हम dass के साथ Nebensatz स्टार्ट करेंगे। Dass er heute wieder zurückfliegt, वो कहता है कि आज वो दोबारा वापस फ्लाई करेगा। तो इसके अंदर भी हमने zurückfliegen का जो वर्ब था उसको आखिरी पोजीशन पे रखा है, इसको हमने कॉन्जुगेट किया है er के हिसाब से। Er जो है वो सब्जेक्ट है Sentence का और dass के फौरन बाद इसको हमने इस्तेमाल करना है। अब हम देखते हैं कि अगर हमारे पास Nebensatz के अंदर modal verb भी आ जाता है तो फिर उसमें Sentence structure क्या होगा। तो Hauptsatz, Nebensatz, Hauptsatz को हमने वही लॉजिक इस्तेमाल की है कि सब्जेक्ट पहली पोजीशन पे, वर्ब सेकंड पे, ऑब्जेक्ट थर्ड पोजीशन पे। और अब हम देखते हैं कि अगर Nebensatz में एक modal verb भी होता है तो उस केस में हमारे पास Sentence structure क्या होगा। dass जो है उसके साथ हम Nebensatz को स्टार्ट करेंगे, सब्जेक्ट पहली पोजीशन पे आएगा dass के बाद, ये यहाँ तक वही लॉजिक हम इस्तेमाल कर रहे हैं, वही फॉर्मूला है, फिर ऑब्जेक्ट आएगा। ये भी पुराना जो हमने पीछे स्लाइड में देखा यहाँ तक वही है। उसके बाद आएगा वर्ब और फिर आएगा modal verb. अब इस केस में modal verb sentence की आखिरी पोजीशन पे आएगा और modal verb हमेशा जो है वो हम कॉन्जुगेट करेंगे सब्जेक्ट के लिहाज से, जो कि हमारे पास dass के बाद आ रहा है Nebensatz के अंदर। हमने Nebensatz के को खाली देखना है कि अगर उसके अंदर modal verb है तो फिर हम जो वर्ब है वो इन्फिनेटिव फॉर्म में यूज करेंगे, उस वर्ब को हम कॉन्जुगेट नहीं करेंगे। कॉन्जुगेट जो वर्ब होगा वो modal verb होगा। अब देखते हैं इसकी examples. Er schreibt, वो लिखता है, dass ich ihn vom Flughafen abholen soll, कि मुझे उसे एयरपोर्ट से पिक करना चाहिए। अब इसमें हमारे पास modal verb sollen use हुआ है, कॉन्जुगेट करना है सब्जेक्ट के लिहाज से। सब्जेक्ट इस Sentence में dass के फौरन बाद है ich, और ich के लिए जो sollen verb है वो होता है soll, जब उसको ich के हिसाब से कॉन्जुगेट करते हैं। उसके बाद है हमारे पास ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट है ihn, उसे, उस लड़के को। थर्ड पर्सन अकुजाटिव में जब पर्सनल प्रोनाउन यूज करते हैं तो वो होता है ihn। और vom Flughafen, von dem Flughafen की शॉर्ट फॉर्म है, क्योंकि von जो है वो एक डाटिव preposition है, इसलिए Flughafen नाउन के लिए जो डेफिनेट आर्टिकल डाटिव केस में होता है वो होता है dem, और उसको जब हम शॉर्ट फॉर्म में यूज करते हैं तो वो vom बन जाता है। और abholen जो है वो वर्ब इन्फिनेटिव फॉर्म में भी यूज होगा, क्योंकि जब भी हम modal verb sentence में इस्तेमाल करते हैं तो उसमें हमें जो मेन वर्ब होता है वो इन्फिनेटिव फॉर्म में यूज करना होता है। Er hat geschrieben, उसने लिखा है। अब ये जुमला जो है ये हमारे पास perfect tense में है। Er hat geschrieben, इसमें हमने perfect tense वाली जो Sentence structure है उसको फॉलो करना है। और आगे देखते हैं उसने क्या लिखा है, उसके लिए Nebensatz को देखना पड़ेगा। Dass er mit mir die Stadt besichtigen möchte, कि वो मेरे साथ सिटी को देखना चाहता है, शहर को देखना चाहता है। अब इसके लिए dass पहली पोजीशन पे आया है, उसके बाद er हमारे पास सब्जेक्ट है sentence का, और mit जो है वो डाटिव preposition है, इसलिए mit के साथ जो है वो डाटिव का पर्सनल प्रोनाउन mir use होगा। Die Stadt जो है वो ऑब्जेक्ट है इस sentence में, ऑब्जेक्ट अब अकुजाटिव होता है, अकुजाटिव के लिए die Stadt होगा। और besichtigen जो है वो एक वर्ब है जिसका मतलब है टू व्यू या देखना, साइट सी करना। और möchte जो है वो conjugate हुआ है er के हिसाब से। तो जब भी हमारे पास modal verb sentence में हो, मेन वर्ब जो है वो इन्फिनेटिव फॉर्म में रहता है, इसलिए besichtigen besichtigen ही रहा है। और möchte möchten जो है उसको हमने conjugate किया है er के हिसाब से और sentence की आखिरी पोजीशन पे रखा है। Es ist gut, ये अच्छा है। अब क्या अच्छा है उसके लिए Nebensatz बनाना पड़ेगा। Dass man mit dem Zug fahren kann, के बंदा ट्रेन के साथ सफर कर सकता है। अगर बंदे के पास गाड़ी ना हो तो बंदा ट्रेन के साथ सफर कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल ये अच्छा है कि बंदा ट्रेन के साथ सफर कर सकता है। Dass और man जो है वो थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है sentence का। Mit जो है वो डाटिव preposition है, इसलिए इसके बाद जो पार्ट ऑफ sentence है उसके ऊपर डाटिव के रूल अप्लाई करेंगे। Zug जो कि मास्कुलिन नाउन है उसके लिए डाटिव से डेफिनेट आर्टिकल dem use करेंगे। Fahren इन्फिनेटिव फॉर्म में रहेगा और kann जो है वो modal verb है, इसको हम यूज करेंगे man के हिसाब से conjugate करके। तो können जो एक मतलब modal verb होता है उसकी जो man के हिसाब से conjugation है वो है kann। Er hat gesagt, उसने कहा है, dass er schwimmen kann, कि वो स्विमिंग कर सकता है। ये अच्छा है या मैं इसको अच्छा समझता हूँ। अब मैं किसे अच्छा समझता हूँ? Dass alle Kinder in die Schule gehen müssen, कि सारे बच्चों को स्कूल जाना जरूरी है। अब dass के बाद हमने alle Kinder जो कि सब्जेक्ट है वो यूज किया है, क्योंकि Kinder plural है इसलिए हमने यहाँ पे müssen की जो फॉर्म है वो müssen ही यूज की है।
और gehen जो है वो इस Sentence में वर्ब है जो कि इन्फिनेटिव फॉर्म में इस्तेमाल हुआ है और conjugated जो modal verb है उससे पहले उसको हमने इस्तेमाल किया है। इन डी शूले इन जो है वो एक टू वे preposition है, ये भी हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है। अगर Sentence के अंदर मूवमेंट है तो फिर वो अकुजाटिव के तौर पे बिहेव करेगी, जिसका मतलब है कि Schule के लिए जो हम डेफिनेट आर्टिकल है वो वो हम यूज करेंगे अकुजाटिव से, और Schule चूंकि एक फेमिनिन नाउन है इसलिए इसका जो डेफिनेट आर्टिकल अकुजाटिव केस में होता है वो होता है डी। अब हम देखते हैं कि अगर एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें Nebensatz जो है वो perfect tense में है तो फिर हम dass को जब यूज करेंगे तो उसमें Sentence का स्ट्रक्चर क्या होगा। Hauptsatz को मैंने फिर भी वैसे ही रखा है, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट। अब अगर Nebensatz में perfect tense है तो फिर हम dass के साथ जुमला स्टार्ट करेंगे, Nebensatz को स्टार्ट करेंगे, प्लस सब्जेक्ट आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा। यहाँ तक हमारे पास वही पुराना रूल है जो हमने पहले दो स्लाइड्स में देखा। उसके बाद हम Partizip zwei form of verb use करेंगे और जो Sentence की आखिरी पोजीशन होगी उसके ऊपर haben या sein को कॉन्जुगेट करेंगे सब्जेक्ट के लिहाज से। अब किस केस में haben use करना है, किस केस में sein use करना है, ये हमने ए वन लेवल के अंदर सीखा हुआ है, इसलिए इसकी डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा। और Partizip zwei form को भी हमने जब हमने perfect tense पढ़ा था ए वन लेवल के अंदर, उस केस में हमने इसको देखा था कि Partizip zwei form क्या होती है। एग्जाम्पल देखते हैं, er hat gesehen, उसने देखा है। अब यहाँ पे जो Hauptsatz है वो भी हमारे पास perfect tense में है, तो er hat gesehen, उसने देखा है। haben को हमने er के हिसाब से कॉन्जुगेट किया तो ये हो गया hat, और जो Partizip zwei form है sehen की वो है gesehen, और वो Sentence की आखिरी पोजीशन पे यूज हो गई। Hauptsatz की बात कर रहा हूँ। उसके बाद हमारे पास कॉमा, और कॉमे के बाद हमने एक यूज करनी है स्पेस, और उसने क्या देखा है इसको हम एक्सप्लेन करेंगे Nebensatz के अंदर, और उसके लिए हम dass के साथ जुमला स्टार्ट करेंगे। Dass ich die Fahrkarte nicht gekauft habe, उसने देखा है कि मैंने ट्रैवलिंग टिकट या टिकट नहीं खरीदा है।
अब dass के साथ जुमला स्टार्ट हुआ, उसके फौरन बाद सब्जेक्ट आया। सब्जेक्ट है ich और ऑब्जेक्ट है इस केस में, इस सेंटेंस में die Fahrkarte, Ticket. Nicht gekauft, gekauft जो है वो Partizip zwei Form है kaufen की, और haben जो है वर्ब वो क्योंकि perfect tense है इसलिए haben verb sentence की आखिरी पोजीशन पे आएगा और उसको जब हम ich subject के लिहाज से कॉन्जुगेट करेंगे तो वो होगा habe। नेक्स्ट एग्जांपल, er glaubt, उसका यकीन है या वो ये समझता है। अब वो क्या समझता है? Dass er keinen Fehler gemacht hat, कि उसने कोई मिस्टेक या कोई गलती नहीं की। Dass से जुमला हमने Nebensatz स्टार्ट किया, er सब्जेक्ट है, keinen Fehler जो है वो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट हमारे पास अकूजाटिव होता है, Fehler क्योंकि हमारे पास एक मास्कुलिन नाउन है इसलिए अकूजाटिव में keinen वाली एंडिंग यूज करेंगे kein के लिए, तो वो आ, हमें ई एन ऐड करना होता है एन के काइन के एंड के ऊपर, तो यहाँ पे keinen Fehler। और फिर हमारे पास Partizip zwei Form है machen की जो हमने यहाँ पे यूज करनी है क्योंकि ये सेंटेंस जो है वो perfect tense में है और लास्ट पोजीशन पे Nebensatz के अंदर हम haben verb को यूज करेंगे और इसको जब हम er के हिसाब से कॉन्जुगेट करेंगे तो ये हो जाएगा hat। Es tut mir leid, मैं माजरत ख्वाह हूँ। Tut mir leid का मतलब होता है अपोलोजाइज करना या माजरत ख्वाह होना। अब किस चीज़ के लिए मैं माजरत ख्वाह हूँ या मुझे अफसोस है? Dass ich die Prüfung nicht bestanden habe, कि मैंने एग्जाम पास नहीं किया है। अब इस सेंटेंस के अंदर भी dass के साथ हमने Nebensatz को स्टार्ट किया है, उसके बाद सब्जेक्ट आया है ich, die Prüfung, क्योंकि मैंने Prüfung या एग्जाम पास नहीं किया है इसलिए ये हमारे पास ऑब्जेक्ट है सेंटेंस का। ऑब्जेक्ट हमेशा जो है वो हमारे पास अकुजाटिव केस में होता है इसलिए हम die Prüfung use करेंगे, इसके लिए जो आर्टिकल डेफिनेट है वो die होगा। Nicht और bestehen का मतलब होता है पास करना। अब क्योंकि इसमें हम perfect tense use कर रहे हैं इसलिए Partizip zwei Form use करनी है। Bestehen की Partizip zwei Form है bestanden और सेंटेंस की आखिरी पोजीशन पे हमने haben या sein को कॉन्जुगेट करना होता है, तो इस सेंटेंस में हमें haben को यूज करना है और इसको कॉन्जुगेट करना है ich के हिसाब से, तो ये हो जाएगा habe। तो ये था हमारे पास इस्तेमाल करना dass का।
Nebensatz के अंदर ये एक conjugation है और बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत रोज़मर्रा इस्तेमाल में इसका इस्तेमाल होता है। तो I hope कि आपको डिफरेंट सिचुएशंस के अंदर इसका इस्तेमाल समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट में ज़रूर पुट कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको ज़रूर कर लें ताकि आने वाली वीडियोस के बारे में भी आपको अपडेट मिलती रहे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।